कैसे आरएसएस से जुड़े एक संगठन का लड़का मुसलमानों को सबक सिखाने के लिए उनकी लड़कियों को प्रेम जाल में फंसाकर बदला लेने की बात कर रहा था। ऐसी ही एक खबर आज आपको फिर दिखाऊंगा, लेकिन इस बार मामला उल्टा है। गोरखपुर कचहरी में गोली मारकर एक लड़के की शरेआम हत्या कर दी गई और मीडिया इस पर जश्न मनाने लगा, क्योंकि मरने वाले का नाम दिलशाद था। बिना मामले की जांच पड़ताल किए मीडिया उसे बलात्कारी और लव जिहादी बताने लगा, क्योंकि उसके नाम के आगे टाइटल हुसैन लिखा हुआ था। एक प्रेमी की सच्चाई जाने बिना मीडिया ने उसे दरिंदा घोषित कर दिया, क्योंकि वो एक मुसलमान था। और इज्जत के नाम पर हुई दिलशाद की मौत पर देश भर में चुप्पी छाई हुई है, क्योंकि वो एक गरीब मुसलमान था। इस मुल्क में मुसलमान होकर बेदाग जीना आज के दौर में दूभर हो गया है, ये तो सबको पता है। मगर मरने के बाद भी किसी मुसलमान को दागदार बना देने की जो साजिश चल रही है, क्या इसके बारे में आपको पता है? आइए दिखाते हैं कि मीडिया की इसी करतूत को कि कैसे मजहब देखकर पीड़ित को दरिंदा बता दिया जा रहा है। पहले इन खबरों की हेडलाइन पर नजर डालिए और समझिए दिलशाद की मौत का कैसे तमाशा बनाया जा रहा है। सांप्रदायिकता में सबको पीछे छोड़ देने वाला चैनल सुदर्शन न्यूज लिखता है, पिता ने गोली मारकर बलात्कारी लव जिहादी का लिया प्रतिशोध। जानिए क्या है पूरा मामला। झूठ और दुष्प्रचार में सबसे कुख्यात न्यूज पोर्टल ऑप इंडिया ने लिखा है, बेटी से बलात्कार के आरोपी दिलशाद हुसैन को पिता ने गोरखपुर कचहरी में मारी गोली, दरिंदगी के बाद जमानत पर घूम रहा था बाहर। जिसे बलात्कारी और दरिंदा बताया जा रहा है, उस दिलशाद ने क्या क्या था, आइए ये सच्चाई जान लेते हैं। दिलशाद और ममता की शादी का प्रमाण पत्र सबूत दे रहा है कि उन्होंने प्रेम विवाह किया था। जाति और सांप्रदायिकता नफरत वाले समाज में उन्होंने सच में एक ऐसा गुनाह किया था, जाति धर्म के बंधनों को तोड़कर आपस में जुड़ने का। विवाह प्रमाण पत्र है तेरह जनवरी 2020 का, यानी आज के दो साल पहले दिलशाद और ममता ने आर्य समाज आर्य समाज के तौर तरीके से विवाह किया था। सुप्रीम कोर्ट के शब्दों में प्रेम विवाह को समझे तो उन्होंने भेदभाव मिटाने का बेहतरीन काम किया था, मगर इस देश में सर्वोच्च अदालत से भी बड़ी अदालत बन जाती है बाप और खाप की पंचायत। प्रेमी कितना भी कहे साथ रहना है, उन्हें लेनी पड़ती है इस बहसी समाज की इजाजत। दिलशाद और ममता के मामले में कोई खाप पंचायत तो नहीं थी, क्योंकि इस घृणित समाज व्यवस्था में निषाद समुदाय को खुद ही निमंत्रण माना जा रहा है। मगर खाप नहीं थी का मतलब ये नहीं हुआ कि बाप नहीं था और उस बाप में जाति धर्म के नाम पर उन्माद नहीं था। बीएसएफ से रिटायर भागवत निषाद ने गुस्से में हथियार उठा लिया और इज्जत के नाम पर बेटी के पति पर गोली चला दी। दिलशाद कचहरी परिसर में तड़प तड़प कर मर रहा था, लोग तमाशा देख रहे थे। हालांकि वो पिछले कई महीनों में घुट घुट कर और तड़प तड़प कर जी रहा था। जब लोग उसे बलात्कारी बता रहे थे, लव जिहादी बता रहे थे, लव यानी प्रेम तो उसने किया था, तभी तो जाति धर्म और यहाँ तक कि राज्य की सीमाओं को लांघ कर प्रेम विवाह किया था। लव तो उसने किया था, तभी तो ममता को लेकर हैदराबाद में परिवार बसाने की कोशिश कर रहा था। हालांकि महीने भर में ही उसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और नाबालिग से बलात्कार के जुर्म में जेल में भी डाल दिया। गजब दोगलापन है। एक तरफ यही समाज मैरिटल रेप पर कानून बनाने से इनकार करता है और वहीं दूसरी तरफ राजी खुशी रिश्ता रख रहे प्रेमियों को बलात्कारी बताता है, कम उम्र का हवाला देकर कहानी बनाता है, उनके तमाम प्रमाण पत्र को झूठा बताता है। खैर कौन सच्चा है और कौन झूठा है ये तो जांच से पता चल जाएगा, मगर हथियार उठाकर हथियार कर देने वाले इस भागवत निषाद का क्या होगा? कहीं ऐसा तो नहीं कुछ दिनों बाद हमदर्दी दिखाते हुए इसे छोड़ दिया जाए। इज्जत के नाम पर होने वाली इस हत्याओं को और भी आम कर दिया जाएगा। साथ ही यह देखना भी होगा कि इस घटना का राजनीतिक अंजाम क्या होगा। यूपी में चुनाव है तो आशंका है इस पर भी हिंदू मुसलमान होगा। मीडिया मददगार है तो लव जिहाद के नाम पर इस मामले में ध्रुवीकरण भी आसान होगा। तो इस तरीके से लगातार यूपी में ध्रुवीकरण के लिए माहौल बनाया जा रहा है। और ये खबर हमने आपको बताई कि किस तरीके से जो गोदी मीडिया है वो इस मुद्दे को कैसे नैरेटिव बना रहा है कि लव जिहादी और दुनिया भर का बलात्कारी बता रहा है, लेकिन हकीकत यह है कि जो इनके मैरिज सर्टिफिकेट भी सबूत दे रहे हैं कि उन्होंने अपनी मर्जी से शादी की थी, लेकिन चूंकि उनके बाप के ऑनर का मामला था, इज्जत का मामला था, तो उन्होंने उसको कोर्ट कचहरी के बाहर गोली मारकर हत्या कर दी। इस पर आप लोगों की क्या राय है? आप।